हेलो क्लास, मैं पवन मिश्रा और आज के इस वीडियो लेक्चर में हमारा जो टॉपिक है Accountability in Higher Education, उच्च शिक्षा में जवाबदेही। तो इससे पहले जो हमने वीडियो लेक्चर किया था, इसी का हमने फर्स्ट पार्ट किया था कि ऑटोनॉमी इन Higher Education की उच्च शिक्षा में स्वायत्तता। तो हमने उस वीडियो में हमने देखा कि स्वायत्तता का एक तरह की फ्रीडम है जो Higher Education इंस्टीट्यूशन में जो यूनिवर्सिटीज़ हैं, कॉलेज हैं, उनको इस तरह की ऑटोनॉमी दी जाती है ताकि वो यूनिवर्सिटीज़ जो है अपने लेवल पे डिसीजन लेकर जो टीचिंग लर्निंग जो प्रोसेस है, जो इवेल्युएशन प्रोसेस है, उसको और बेहतर तरीके से कर सकें। तो अब हम बात करते हैं Accountability in Higher Education की उच्च शिक्षा में जवाबदेही। तो जवाबदेही Accountability इसको अगर हम समझते हैं तो जहाँ एक और ऑटोनॉमी दी जा रही है तो वहाँ पे दूसरी ओर Accountability भी है। Accountability का मतलब क्या है कि जैसे अगर मान लो कि कोई कॉलेज है, उस कॉलेज में आ, आप देखोगे डायरेक्टर चेयरमैन से लेकर और एक जो टीचर है वहाँ तक मतलब अलग-अलग देखोगे कि चेयरमैन से लेकर टीचर हर कोई जो है उस कॉलेज में काम कर रहा है। तो क्या होता है कि जो हायर अथॉरिटी है, डायरेक्टर है, चेयरमैन है, उनकी तरफ से उस कॉलेज में काम करने वाले सभी लोग हैं, सबको रिस्पॉन्सिबिलिटी दी जाती है कि किसको क्या काम करना है, टीचिंग स्टाफ को क्या करना है, बच्चों को पढ़ाना है, अपने अपने सब्जेक्ट को पढ़ाना है, नॉन टीचिंग स्टाफ को क्या करना है, तो हर किसी को रिस्पॉन्सिबिलिटी दी जाती है। अब रिस्पॉन्सिबिलिटी मिल गई, अब Accountability क्या है, उस रिस्पॉन्सिबिलिटी को पूरा करना, उस रिस्पॉन्सिबिलिटी को पूरा करना कहलाता है Accountability. जैसे एक टीचर को दिया है, एक मान लो कोई आ, हिंदी का शिक्षक है, कोई इंग्लिश का टीचर है, तो अगर दे उसको एक जिम्मेदारी दी गई कि तुम्हें इस विषय को पढ़ाना है। अब उस विषय को पढ़ाना और उसमें बच्चों का अच्छा रिजल्ट लाना, वो किसकी Accountability है, उस टीचर की है। तो जिम्मेदारी दी जाती है और Accountability जो है, जो जवाबदेही है, उसको एक्सेप्ट किया जाता है कि टीचर को अगर रिस्पॉन्सिबिलिटी दी गई है तो बच्चों को उस सब्जेक्ट में अच्छे से पढ़ाना और उसका उनका अच्छा रिजल्ट लाना, ये Accountability है टीचर्स की। अगर अच्छा रिजल्ट नहीं आया तो उसके लिए अकाउंटेबल कौन होगा, जवाबदेह कौन होगा, वो टीचर होगा। तो एक और गवर्नमेंट की तरफ से जो हायर अथॉरिटी है उनकी तरफ से ऑटोनॉमी दी जा रही है कि आप अपने लेवल पे डिसीज़न ले सकते हैं अपने टीचिंग लर्निंग और इवेल्युएशन प्रोसेस को अच्छा बनाने के लिए, मूल्यांकन अधिगम और जो शिक्षण है उसको अच्छा बनाने के लिए। एक और जहाँ उनको स्वायत्तता दी जा रही है तो दूसरी ओर क्या किया जा रहा है, उनको Accountability भी दी जा रही है कि भाई अगर तुम्हें ये दी, दी जा रही है तो अगर तुम्हें इस तरह की ऑटोनॉमी दी जा रही है तो उसको आ, सही तरह से तुम्हें क्या करना है, उसको आ, उसका उपयोग करना है और तुम्हें जो रिस्पॉन्सिबिलिटी दी जा रही है तुम उसके लिए अकाउंटेबल हो। तो पहले हम अब हम बात करेंगे आज के इस वीडियो लेक्चर में Accountability in Higher Education की है क्या है।
तो सबसे पहले अगर हम Accountability की बात करते हैं तो accountability is that situation in which a person takes ownership of the result of the work assign to him. जैसे मैंने बात की कि जब एक ऑर्गेनाइजेशन में अलग-अलग जो एम्प्लॉई हैं उनको जो जिम्मेदारी दी गई है, जो जिम्मेदारी दी जा रही है, एक टीचर को जिम्मेदारी टीचिंग की दी जा रही है, तो जवाबदेही वह स्थिति है जिसमें कोई व्यक्ति उस सौंपे गए कार्य के परिणामों का स्वामित्व लेता है। कि एक टीचर जो है, जो उसको टीचिंग सौंपी जा रही है, तो उसकी जो Accountability है कि अच्छा रिजल्ट लाना, अच्छे से पढ़ाना, तो उसकी जो अगर हम बात करें ओनरशिप किसकी होगी, उस टीचर की होगी। और अ-, अगर बच्चों का रिजल्ट अच्छा नहीं आया तो अकाउंटेबल कौन होगा, वो टीचर होगा। तो जो काम सौंपा जा रहा है उसकी ओनरशिप लेना, उसका स्वामित्व लेना क्या कहलाता है, Accountability, जवाबदेही। Everyone is accountable for their work. तो हम देखते हैं इस हिसाब से सभी को जिसको जिसको जिम्मेदारी दी जा रही है काम को लेकर, तो हर कोई जिसको जिम्मेदारी मिल रही है वो अपने काम को लेकर अकाउंटेबल है, जवाबदेह है। Accountability is a type of responsibility of an individual और ऑर्गेनाइजेशन टुवर्ड्स देयर वर्क। कि जवाबदेही क्या है, एक व्यक्ति अथवा संगठन की अपने कार्य के प्रति एक प्रकार की जिम्मेदारी है कि अपने कार्य को पूरा करना, जो जिम्मेदारी दी गई है उसको पूरा करना, ठीक है, आ, वो आपकी क्या है, जिम्मेदारी है या आपकी जवाबदेही है। अपने दिए हुए कार्य को, आपने जो कार्य लिया है, जो आपको ऊपर की अथॉरिटी की तरफ से मिल रहा है, उसको पूरा करना, वो क्या है, आपकी जवाबदेही या Accountability है। तो आपको समझ में आ गया होगा कि, आ, आ, आपकी Accountability और, और रिस्पॉन्सिबिलिटी में क्या फ़र्क है। तो इसी तरीके से मान लो आप सब, आप में से बहुत सारे बच्चे होंगे जो ट्यूशन्स क्लासेस लेते हैं, ठीक है। तो ट्यूशन क्लासेस में क्या होता है कि आप जो पेरेंट्स हैं वो एक तरह से आपको, अ, अपने बच्चों को आपके पास भेजते हैं, तो आपको जिम्मेदारी दे रहे हैं कि हाँ हमारे बच्चों को आप पढ़ाना, तो उन, उन बच्चों को पढ़ाना आपकी जिम, वो, आ, मतलब एक तरह से आपको जिम्मेदारी मिली है, रिस्पॉन्सिबिलिटी मिल रही है बच्चों को पढ़ाने की। लेकिन अब आप अकाउंटेबल हैं उन बच्चों के लिए, उन पेरेंट्स के लिए। किस लिए अकाउंटेबल है? अच्छा रिजल्ट लाना, वो आपकी Accountability है। और अगर बच्चों का रिजल्ट अच्छा नहीं आएगा तो फिर अकाउंटेबल कौन होंगे? आप होंगे, और उसकी, अ, जवाबदेही भी आपकी होगी कि आपको बताना पड़ेगा कि क्यों नहीं आया रिजल्ट अच्छा। तो इसलिए, अ, जिम्मेदारी दी जाती है और Accountability है, जो जवाबदेही है, उसको एक्सेप्ट किया जाता है, लिया जाता है। इट डिस्क्राइब्स एक्सेप्टिंग रिस्पॉन्सिबिलिटी और आंसरेबिलिटी। जैसे मैंने अभी बात की कि जिम्मेदारी जो है दी जाती है, लेकिन Accountability है, जवाबदेही है, उसको एक्सेप्ट किया जाता है, ठीक है। तो इट डिस्क्राइब एक्सेप्टिंग रिस्पॉन्सिबिलिटी और आंसरेबिलिटी की जवाबदेही, जिम्मेदारी अथवा उत्तरदायित्व को स्वीकार करने का वर्णन करती है।
To be accountable means to be accountable for something within one's power control की जवाबदेह होने का अर्थ है कि आप अपनी शक्ति नियंत्रण में किसी चीज़ के लिए जवाबदेह होना। जैसे फिर से हम वही एग्जांपल लेते हैं कि एक टीचर के उसके कंट्रोल में, पावर कंट्रोल में क्या है, टीचिंग, तो उसका काम क्या है बच्चों को पढ़ाना, तो बच्चों को रिजल्ट को लेकर कौन अकाउंटेबल हुआ, वही टीचर हुआ, ठीक है। तो जहाँ रिस्पॉन्सिबिलिटी होती है वहीं पर क्या होती है, जवाबदेही होती है, वहीं पर Accountability होती है। और government has accountable for decisions and laws affecting its citizen कि एक गवर्नमेंट किस लिए जवाबदेह होती है, जो कानून बनाती है उन कानून का पब्लिक पे जो भी प्रभाव पड़ता है तो उन कानून को लेकर अकाउंटेबल कौन होती है, गवर्नमेंट होती है। इसी तरीके से जो कानून पब्लिक के लिए बनाए गए हैं उन कानून को फॉलो करना वो पब्लिक की रिस्पॉन्सिबिलिटी होती है, लेकिन अगर पब्लिक फॉलो नहीं करती तो उसकी Accountability किसकी होती है, पब्लिक की होती है कि आपने फॉलो क्यों नहीं किया। ट्रैफिक रूल्स बन रहे हैं तो सभी को रिस्पॉन्सिबिलिटी दी जा रही है कि सभी ट्रैफिक रूल्स को फॉलो करें, तो सभी की जिम्मेदारी है। लेकिन अगर किसी ने उस ट्रैफिक रूल को तोड़ा तो उस जिम्मेदारी को पूरा नहीं कर रहा तो वो उसको लेकर Accountability उस पर्सन की होगी जिसने उस रूल को तोड़ा, और बदले में क्या होगा कि उसको जवाब दे कि आपने ऐसा क्यों किया, और फिर उसको फ़ाइन देना पड़ेगा। तो हर किसी को जिसको भी जिम्मेदारी मिलती है, जिम्मेदारी के साथ साथ उसको जवाबदेही भी देनी होती है, Accountability भी उसकी होती है। और जैसे एक और उदाहरण के लिए मान लो कि जैसे मान लो आप कहीं घूमने जा रहे हैं, कहीं पार्क में जा रहे हैं, तो आपके पड़ोस में या आस पड़ोस में जो छोटे बच्चे हैं, तो किसी पेरेंट्स ने कहा कि आप या आपने अपने नेबरहुड में किसी बच्चे से कहा कि चलो आप भी हमारे साथ, मेरे साथ घूमने चलो, ठीक है। तो उसके पेरेंट्स ने आपको रिस्पॉन्सिबिलिटी दी कि चलो ठीक है, आपका बच, मेरा बच्चा आपके साथ घूमने जाएगा, तो रिस्पॉन्सिबिलिटी दे दी गई। तो अब उस बच्चे को आप पार्क में आपके साथ जाएगा, घूमेगा, ठीक है। लेकिन अगर उस बच्चे को कहीं कुछ हो जाता है तो उसकी Accountability की रिस्पॉन्सिबिलिटी दी है, तो रिस्पॉन्सिबिलिटी क्या है कि उसको सही से आप उसको साथ ले जाइए, सुरक्षित सही सलामत और लाइए। लेकिन अगर उसको कहीं चोट लगती है या कुछ होता है तो उसकी Accountability भी आपकी होगी। तो जहाँ जिम्मेदारी है वहाँ जवाबदेही है, ठीक है। Accountability इन Higher Education, तो उच्च शिक्षा में जवाबदेही की बात करते हैं। तो अगर हम Higher Education में बात करते हैं तो जो स्टूडेंट के प्रोग्रेस है, उनकी जो अकेडमिक प्रोग्रेस है, प्रगति है, उसको लेकर किसकी Accountability बनती है, वहाँ पे यूनिवर्सिटी, कॉलेज और स्पेशली हम बात करते हैं वहाँ के टीचर्स की। तो Higher Education में बच्चों के अकेडमिक प्रोग्रेस को लेकर कॉलेज, यूनिवर्सिटी, कॉलेज और स्पेशली वहाँ के टीचर्स को जिम्मेदार या अकाउंटेबल ठहराया जाता है।
अगर हम टाइप्स ऑफ Accountability की बात करते हैं कि Accountability के कौन-कौन से टाइप्स हैं, उच्च शिक्षा में जवाबदेही के प्रकार हैं, तो सबसे पहले हम बात करते हैं सोशल Accountability, सामाजिक जवाबदेही। सामाजिक जवाबदेही का मतलब क्या है कि जो यूनिवर्सिटीज़ हैं, जो हैं, कॉलेज हैं, उनकी जो जवाबदेही किसके प्रति है, बच्चों को लेकर, उनके अभिभावकों को लेकर और सरकार को लेकर, कि उनको आ, क्या कहते हैं कि जो आ, बच्चों को पढ़ाने की ज़िम्मेदारी जो अभिभावकों द्वारा दी गई है, जो सरकार के द्वारा उनको ऑटोनॉमी दी जा रही है कि हाँ तुमको डिसीजन मेकिंग की जो पावर दी जा रही है कि तुमको पावर है कि तुम अपने हिसाब से यूनिवर्सिटी को चलाओ, रन करो, ठीक है, और बच्चों को पढ़ाना वो तुम्हारी अपनी ऑटोनॉमी, तुम्हें रिस्पॉन्सिबिलिटी दी जा रही है सरकार की तरफ से। अभिभावक जो है, पेरेंट्स, वो भी अपने बच्चों को तुम्हारे पास भेज रहे हैं, बच्चे भी तुम्हारे पास आ रहे हैं पढ़ने के लिए, तो उन बच्चों को ठीक से पढ़ाना, अच्छी एजुकेशन देना, ठीक है, क्वालिटेटिव एजुकेशन देना, उनको जो उनका जो ऑब्जेक्टिव है उसको पूरा करना, उनको अच्छी एजुकेशन देकर वापस सोसाइटी में भेजना, ये किसकी Accountability है? यूनिवर्सिटीज़ की, कॉलेजेस की Accountability होती है। तो पहली Accountability जो हम बात करते हैं सोशल Accountability, सामाजिक जवाबदेही, जो किसी भी कॉलेज यूनिवर्सिटी की उसके समाज के लिए होती है। और फिर दूसरा हम देखते हैं माइक्रो Accountability, सूक्ष्म जवाबदेही, कि एक यूनिवर्सिटी के अंदर ही जो अलग-अलग जो स्टाफ्स, जो स्टाफ होते हैं, टीचिंग नॉन टीचिंग स्टाफ जो होते हैं, उनकी अपनी यूनिवर्सिटी को लेकर, अपने ऑर्गेनाइजेशन को लेकर उनकी जो अपनी Accountability होती है, उसके बारे में इसमें बात की गई है। तो इसमें तीन प्रकार की जो जिम्मेदारी हम Accountability की हम बात करते हैं, जवाबदेही की, कि प्रशासनिक जवाबदेही, शैक्षणिक जवाबदेही और वित्तीय जवाबदेही, मतलब एकेडमिक Accountability, एडमिनिस्ट्रेटिव Accountability और फाइनेंशियल Accountability. ठीक है, तो हम एक एक करके बात करते हैं। जैसे हमने ऑटोनॉमी इन Higher Education में देखा तो उसमें भी इस तरह की ऑटोनॉमी दी है, एकेडमिक ऑटोनॉमी दी गई है, एडमिनिस्ट्रेटिव ऑटोनॉमी दी गई है, फाइनेंशियल ऑटोनॉमी दी गई है। इससे रिलेटेड जो है आपको ऑटोनॉमी दी जा रही है सरकार की तरफ से, आप अपने डिसीजन ले सकते हैं, लेकिन इसके साथ साथ उनको Accountability भी दी जा रही है कि अगर एकेडमिक ऑटोनॉमी दी जा रही है कि आप अपने यहाँ पे टीचिंग लर्निंग जो प्रोसेस है अपने हिसाब से आप कर सकते हैं, करिकुलम में चेंजेस कर सकते हैं, इनोवेटिव मेथड से आप बच्चों को पढ़ा सकते हैं, सेमिनार कॉन्फ्रेंस आप ऑर्गेनाइज कर सकते हैं। तो इस तरह की एकेडमिक अगर ऑटोनॉमी दी जा रही है तो उसके साथ साथ Accountability भी दी जा रही है कि आप जो भी बच्चों को पढ़ा रहे हैं आप सही से पढ़ाओ, अच्छे मेथड्स का यूज करो, बच्चे के रिजल्ट को अच्छा करो, आपका जो टीचिंग लर्निंग प्रोसेस होना चाहिए वो अच्छा होना चाहिए। तो बच्चों की एजुकेशन के साथ किसी तरह की कोई कॉम्प्रोमाइज़ नहीं करना, बच्चों को सही से एजुकेशन देना, अच्छे से पढ़ाना। तो ये क्या है कि जो Higher Education जो इंस्टीट्यूट इंस्टीट्यूशन जो होते हैं उनकी एकेडमिक Accountability होती है कि बच्चों को अच्छी एजुकेशन देना, सही से पढ़ाना, क्वालिटेटिव एजुकेशन देना, ये उनकी अपनी Accountability है।
ठीक है। और फिर इसके अलावा जो उस यूनिवर्सिटी में जो टीचर्स हैं, तो जो टीचर्स हैं अकेडमिक Accountability में आएगा कि क्वालिफाइड टीचर्स को अपॉइंट करना और इस चीज़ को देखना कि टीचर्स रेगुलर आ रहे हैं, पंक्चुअल हैं, रेगुलरिटी है, पंक्चुअल है, अपनी क्लास टाइम से ले रहे हैं, ठीक है। और इसके अलावा जो भी उस यूनिवर्सिटी कॉलेज में वहाँ पे जो लैब्स है, जो लाइब्रेरी है, वहाँ पे लाइब्रेरी में अच्छी बुक्स हों, जो भी बच्चों को काम दिया जाए, असाइनमेंट जो भी दिया जाए, उसमें क्वालिटी होनी चाहिए ताकि बच्चों को कुछ सीखने को मिले, ठीक है। इसके अलावा जो अकेडमिक Accountability में है कि जो करिकुलम डेवलपमेंट है, जो टीच टीचिंग जो मेथड्स हैं उनका अच्छे टीचिंग मेथड्स का यूज़ करना और क्वालिटेटिव जो हम बात करते हैं इवेल्युएशन टेक्निक्स की बात करते हैं, ठीक है, गाइडेंस, काउंसलिंग, रेमेडियल और इस तरह की जो सारी चीज़ें हैं जिससे बच्चों की जो एकेडमिक जो प्रोसेस है और अच्छा बनाया जा सके, बच्चों की अचीवमेंट अच्छी हो, तो ये सारी जो चीज़ें हैं ये अकेडमिक Accountability में आती हैं। और इन सब चीज़ों के लिए कौन अकाउंटेबल है, वो यूनिवर्सिटी और वो कॉलेज अकाउंटेबल है। फिर organisation of seminar, conference and workshop, जैसे हमने बात की कि समय समय पर इस तरह के सेमिनार, कॉन्फ्रेंस, वर्कशॉप का ऑर्गेनाइज करना, ऑर्गेनाइज करना फैकल्टी के और बच्चों के उनके प्रोफेशनल डेवलपमेंट के लिए। तो ये अकेडमिक Accountability में ये सारी चीज़ें आ गई। उसके बाद फिर हम एडमिनिस्ट्रेटिव Accountability की अगर एक तरफ जहाँ एडमिनिस्ट्रेटिव ऑटोनॉमी दी जा रही है तो दूसरी तरफ एडमिनिस्ट्रेटिव Accountability प्रशासनिक जवाबदेही भी दी जा रही है कि आप किस चीज़ को लेकर अगर हम बात करें कि form formulation of the both the long term and short term objective of the university, कि यूनिवर्सिटी को क्या करना है कि अपने लॉन्ग लॉन्ग टर्म और जो शॉर्ट टर्म है उस तरह के उद्देश्यों का निरूपण करना है, वो ऑब्जेक्टिव को बनाना है, ठीक है। प्लस अगर यूनिवर्सिटी अपने हिसाब से अगर अपने एडमिनिस्ट्रेशन को चलाती है तो उसको ठीक से चलाना, कहीं किसी तरह का कोई करप्शन ना हो, ठीक है। अच्छे टीचर्स जो हैं उसको अपॉइंट किए जाएं, ठीक है, टाइम टेबल के हिसाब से यूनिवर्सिटी चले, ठीक है, जो भी नेसेसरी जो चीज़ हैं, जो रिक्वायरमेंट है उसको पूरी की जाए, ठीक है, ऑब्जेक्टिव बनाए जाए, उनको फुलफ़िल किया जाए। जो यूनिवर्सिटी हैं अपने साल भर की जो प्लानिंग के लिए प्लानिंग या अकेडमिक जो कैलेंडर है उसको तैयार करें, ठीक है। जो भी रेगुलर चाहे टीचर्स का अटेंडेंस हो गया, बच्चों का रिजल्ट हो गया, ठीक है, नंबर ऑफ स्टाफ स्टाफ जो है, teaching staff, non teaching staff, तो इससे रिलेटेड जो सारी जो स्टैटिक्स है उसका कलेक्शन करना, आंकड़ों का संग्रह करना कि जो भी काम कर रहे हैं उसका डॉक्यूमेंटेशन करना और सही प्रकार से ईमानदारी से करना, ठीक है। द स्टैंडिंग ऑफ इंफ्रास्ट्रक्चर की जो यूनिवर्सिटी का जो बुनियादी ढांचा है उसको मजबूत बनाना, अच्छा बनाना।
तो ये सारी चीज़ें एडमिनिस्ट्रेटिव Accountability में आती है। फिर हम फाइनेंशियल Accountability की बात करते हैं, वित्तीय जवाबदेही। तो इसमें अगर हम बात करते हैं कि जो भी यूनिवर्सिटी में जो भी पैसा आ रहा है, फीस से जो भी पैसा आ रहा है, और यूनिवर्सिटी जो पैसा लगाए, लगा रही है अपने प्रोग्रेस के लिए, बच्चों के प्रोग्रेस के लिए, तो उसका भी क्या करना कि उस चीज़ को भी अच्छे से देखना, उसको मैनेज करना। तो ये फाइनेंशियल Accountability है कि जो भी फाइनेंशियल लेन देन हो रही है उसका भी पूरा रिकॉर्ड रखना, उसको सही प्रकार से करना, तो ये फाइनेंशियल Accountability में आ जाता है। ठीक है, अब हम देखते हैं कि आपको तीन समझ में आ गया कि एक और हम देख रहे हैं जहाँ ऑटोनॉमी दी जा रही है, फ्रीडम दी जा रही है उनको, तो दूसरी ओर Accountability भी है कि आपको फ्रीडम मिल रही है, रिस्पॉन्सिबिलिटी मिल रही है, तो उसको पूरा भी करो, उसको सही प्रकार से करो। फिर importance of Accountability in Higher Education, importance की अगर हम बात करें तो it makes people accountable for their work. तो इससे क्या होता है कि काम बहुत अच्छे तरीके से होता है। अगर हमें पता है कि आ, हमें जो काम मिल रहा है, ठीक है, तो इससे क्या होगा कि it makes people accountable for their work. तो हर लोगों को पता है कि अगर वो काम ठीक से नहीं करेंगे तो उसका जवाब उनको देना पड़ेगा। तो इसलिए इससे क्या होता है कि लोग अपने काम के प्रति जिम्मेदार बनते हैं। It helps the teacher in the Higher Education stream to understand their role and responsibility. तो इससे क्या होता है कि जो Higher Education में जो टीचर्स हैं उनको अपनी जिम्मेदारी और भूमिका समझने में मदद मिलती है कि उनको करना क्या है, अपने काम को ठीक प्रकार से करना है, तभी वो आ, आ, जो उनको रिस्पॉन्सिबिलिटी दी गई है उसको अच्छे से निभा सकते हैं। ठीक है, it can enhance the competitive power of university and this helps to attract student कि यह विश्वविद्यालयों की प्रतिस्पर्धी शक्ति को बढ़ाता है, जिससे विद्यार्थियों को उनकी ओर आकर्षित करने में मदद मिलती है। आज आप सब देखो, जब आप सबने ट्वेल्थ पास की थी तो आपके अपने फेवरेट कॉलेजेस थे, यूनिवर्सिटी थे कि मुझे इस यूनिवर्सिटी में जाना है, मुझे इस कॉलेज में जाना है। क्यों? क्योंकि वहाँ का जो मैनेजमेंट था, जो कॉलेज था, वहाँ की जो फंक्शनिंग थी बहुत अच्छी थी। और फंक्शनिंग का आधार क्या है, मेन बेस यही तीन तो हैं कि वहाँ की अगर हम बात करते हैं, वहाँ का एडमिनिस्ट्रेशन अच्छा हो, वहाँ का एकेडमिक्स अच्छा हो, ठीक है, अच्छा इंफ्रा इंफ्रास्ट्रक्चर अच्छा हो, सारी फैसिलिटीज़ हो, यही तो हर कॉलेज यूनिवर्सिटी का यही तो बेस होता है। यही तो देखकर बच्चे हम सब उसकी तरफ जाते हैं कि हमें ऐसे कॉलेज में एडमिशन लेना है जहाँ पे अच्छी पढ़ाई हो रही हो, वहाँ पे एडमिनिस्ट्रेशन अच्छा हो, बिल्डिंग अच्छी हो, सारी फैसिलिटीज़ हो। तो अगर हम इसकी बात करते हैं Accountability in Higher Education कि हर यूनिवर्सिटी कॉलेज अकाउंटेबल होंगे, अपने काम को ठीक से तरीके से करेंगे, तो इससे क्या होगा कि आजकल हम देख रहे हैं अलग-अलग यूनिवर्सिटीज़ ओपन हो रही हैं, कॉलेजेस हैं, तो उनमें इस तरह का काफ़ी ज़्यादा कॉम्पिटिटिव जो एनवायरनमेंट हमें देखने को मिलता है, हर कोई अपने आप को बेहतर बनाने में लगा हुआ है। तो इससे क्या होगा, क्यों वो कर रहे हैं, ताकि विद्यार्थियों को अपनी ओर स्टूडेंट को अट्रैक्ट कर सकें और स्टूडेंट वहाँ पर आएँ। तो इससे क्या है, कॉम्पिटिटिव एनवायरनमेंट बन रहा है, जिससे क्या हो रहा है कि जो क्वालिटी ऑफ Education है धीरे धीरे बढ़ रही है और स्टूडेंट, इसका मेन पर्पज़ है कि स्टूडेंट को अपनी ओर अट्रैक्ट करना ताकि बच्चा वहाँ पे जाकर एडमिशन ले।
तो it would provide feedback to the university about the extent of the society satisfaction regarding the performance of the university. कि इससे देखो Accountability का एक फ़ायदा और है कि इससे जो भी बच्चा वहाँ पे पढ़ रहा है, ठीक है, तो टाइम टाइम पे जो यूनिवर्सिटी है बच्चों से वहाँ के उनके पेरेंट्स से फीडबैक लेती है। तो इस फीडबैक से भी यूनिवर्सिटी को पता चलता है कि बच्चे जो वहाँ का जो एडमिनिस्ट्रेशन है, वहाँ की जो जो अकेडमिक्स है, बच्चा उससे कितना सेटिस्फाइड है। तो फीडबैक के आधार पर भी यूनिवर्सिटी हैं, जो कॉलेज हैं, वो क्या करती हैं, फीडबैक के आधार पर भी जो कमियां रह गई हैं उसको सुधार करने की कोशिश करती हैं, जिससे वहाँ की जो अगर यूनिवर्सिटी है वहाँ का जो एडमिनिस्ट्रेशन है, अकेडमिक्स है, उसको और अच्छा बनाया जा सके। ठीक है, इसके अलावा अगर हम बात करें तो इससे क्या होता है कि जो बच्चों की जो उपलब्धि है वो उन्हीं से टीचर्स की अपनी अचीवमेंट है। बच्चा अच्छा करेगा तो टीचर्स का नाम होगा, अगर नहीं बच्चा करता तो उसका भी कहीं ना कहीं इम्पैक्ट टीचर पे असर पड़ना है। तो इसलिए टीचर्स भी इस चीज़ को जानने लगे हैं कि अगर वो अच्छा करेंगे तभी बच्चों का अच्छा रिजल्ट आएगा। तो इसलिए आजकल टीचर भी अपनी रिस्पॉन्सिबिलिटी को लेकर काफ़ी ज़्यादा सीरियस हैं और इस चीज़ को ध्यान दे रहे हैं, अपनी नॉलेज को इन्हेंस कर रहे हैं ताकि बच्चों को अच्छे से अच्छे तरीके से पढ़ा सकें, चीज़ों के बारे में बता सकें। तो टीचर्स भी आज इस चीज़ को लेकर काफ़ी अवेयर हो चुके हैं और वो भी अपनी तरफ से पूरी कोशिश कर रहे हैं, अपनी जो रिस्पॉन्सिबिलिटी दी गई है उसको पूरा करने की कोशिश कर रहे हैं। तो आज के इस वीडियो लेक्चर में हमने देखा कि Accountability क्या है, कि जो जहाँ पे रिस्पॉन्सिबिलिटी है और वहीं पे आपकी Accountability है। कोई काम आपको दिया जा रहा है, आप उस काम के लिए आपको रिस्पॉन्सिबिलिटी दी जा रही है, टीचर को टीचिंग की रिस्पॉन्सिबिलिटी दी जा रही है, तो अच्छा रिजल्ट लाना, बच्चों को सिखाना, वो आपकी Accountability है। अगर बच्चों का रिजल्ट अच्छा नहीं आता उसके लिए अकाउंटेबल आप हो, आपको जवाब देना पड़ेगा। तो आज हमने देखा कि Accountability क्या है, Higher Education में क्या Accountability है, इसके जो टाइप्स हैं अलग-अलग हमने वो देखे। फिर हमने देखा कि इसके इम्पोर्टेंस क्या है, और फिर लास्ट में जैसे हमने इसके दो पार्ट थे, एक था कि ऑटोनॉमी, तो फिर से हम इस चीज़ को समझ लें कि एक और जहां गवर्नमेंट की तरफ से ऑटोनॉमी दी जा रही है कि उनको अपने सेल्फ डायरेक्टिंग की खुद से यूनिवर्सिटी को इस तरह की पावर दी जा रही है कि वो अथॉरिटी दी जा रही है कि वो अपने हिसाब से अपनी यूनिवर्सिटी है, वहाँ का एडमिनिस्ट्रेशन है, एकेडमिक्स है, उसको चला सकता है। लेकिन इसके साथ साथ सरकार की तरफ से जो हायर इंस्टीट्यूशन है उनको उनकी तरफ से यूनिवर्सिटी कॉलेज को इस तरह की Accountability भी है कि अगर आपको इस तरह की जो ऑटोनॉमी दी जा रही है तो उसको पूरा करना, उसको सही तरीके से करना आपकी अपनी रिस्पॉन्सिबिलिटी है, Accountability है। अगर नहीं करते तो इसके जवाबदेह भी आप ही होगे। तो इस वीडियो लेक्चर में इतना ही। आपको अगर अच्छा लगे तो आप अपनी राय ज़रूर देना। आ, आप सबका बहुत बहुत धन्यवाद।